नागरिकों की सुविदा सुनिश्चित करने के लिए जीरो एफायर को पहली बार आजादी के 75 साल के बाद हम ठाने के गुना कहीं पर भी हुआ किसी भी ठाने का हो आप हिमाले की चोटी से भी उसको रजिस्टर कर सकते हैं और कन्या कुमारी के सागर के गुना रजिस्टर होने के बाद 15 दिन में कंसन ठाने को भीदना होगा इफायर का प्रावधान हम पहली बार जोड रहे हैं हर जिले में और हर थाने में एक ऐसा पुलिस अधिकारी नामित किया जाएगा जिसके परिवार जनों में गिरपतारी हुई है इसको अधिकृत सर्टिफिकेट देना पड़ेगा कि आपके परिजन हमारी कस्टरी में है और इसके लिए अब हम रिस्पोन है कई बार पकड़ कर पॉलिस चारचान दील तक कोई जवाब नहीं देती है मानेवर और वहाँ पर उनको फौर्ट में जाना है और इसकी जगे अब वो ऑनलाइन भी सुचना देनी पड़ेगी और व्यक्तिगत सुचना भी देनी है यह उत्पिडन के मामने में बयान का विडियो रेकोर्डिंग भी अप कमपलसरी कर दिया है मानेवर पॉलिस को 90 दिन में जिसने फरियात की है इसका स्टेटस देना हमने कमपलसरी कर दिया है 90 दिन में उसका स्टेटस देना पड़ेगा और हर 15 दिन में फरियादी को अपना पात्वर्स या उससे अधिक के कारावास का केस अगर विड्रो करना है तो पीडित को सुने बगर कोई भी सरकार इसको विड्रो नहीं कर पाएगी यह भी ही इससे नागरिकों के अधिकारों की रक्सा होगी और इसके अंदर पहली बार हम कॉम्मिनिटी सर्वीस को सजा के बा इसमें कई जगे पे है परन्तु इसका इंट्रोडक्शन एक्ट से कानून से अब होगा है मनेवर सालों तक केस चलते नहीं है इसके लिए भी हमने बहुत सारे प्रावदान करे हैं छोटे मोटे मामलों में समरी ट्रायल का दायरा बढ़ा दिया है समरी ट्रायल को 20,000 तक की गुनाहों में ले लिया गया है और तीन साल तक की जिसमें सजाए वो सारे समरी ट्रायल से हो जाएंगे इस एक ही प्रावदान से 40 प्रतिसक केस हो कई सेस्टन कोर्ट से बाहर होकर नीचे ही समरी ट्रायल से समाब को जाएंगे हमने टाय कर दिया है कि 90 दिन में आरोपत्र दायर करना ही पड़ेगा और कौर्ट भी उनको और 90 दिन की परिस्तिती देखकर परमीशन दे सकती है 180 दिन में आपको जाएंगे समाप्त करकर ट्रायल के लिए भेद देना पड़ गया इससे बहुत बड़ा भरकूगा वारंट के मामले में भी हमने काफी सारे बदलाव किये है आरोपी व्यक्ति को आरोपताई करने की नौटिस 60 ही दिन में देने के लिए अब कोटे बाद्य हो जाएगे कोट में चार्ज फ्रेमिंग 60 दिस्तित ज्यादा लंबा नहीं कर सकते बहस पूरी होने के बाद 30 ही दिन में माननेवर नयाय दिस्तित अपना फैसला देना पड़ेगा अब तिन-तिन साल तक फैसला पेंडिंग नहीं रहते हैं कई सारे जह जहते से सुखवी सुनवाई कर देते थे और फिर बाद में ट्रांसपर हो जाती थी या रिटार कर जाते थे और ट्रायल फिर से चलती अब ऐसा नहीं होगा 90-30 दिन के अंदर ही फैसला देना पड़ेगा इसको भी हमने और फैसले को 7 दिन के अंदर ओनलाइन उपलब्द कराना पड़ेगा जिससे इस पर अपील की कारेवाही मनेवर हो जाए